Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा कि Quant को आप लोग कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं for the upcoming bank exams. Okay, जो 2022 में बैंक एग्ज़ाम होने वाले हैं, जैसे कि ibps का, sbi का, आरबीआई का, साथ ही साथ एल आई सी, एन आई सी एल, ये सारे में जो Quant सेक्शन है उसको आप लोग अच्छी तरह से कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं वो मैं आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा। ओके, मैंने कैसे प्रिपेयर किया वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। ओके, तो वीडियो का एंड तक देखिएगा बिना स्किप किए, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और साथ ही साथ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए देखते हैं। सो स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगा, और साथ ही साथ जो इसका स्मार्ट अप्रोच होने वाला है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। ओके, तो पहला जो है वो है basic knowledge. Okay, basic knowledge. तो बेसिक नॉलेज में आप लोग क्या है, ये मैं बिगनर्स के लिए बता रहा हूँ। बेसिक नॉलेज में आपका है, पहले तो आपको चैप्टर्स कौन से कौन से पूछे आते हैं वो आपको पता होना चाहिए। जैसे कि हो गया सिंप्लीफिकेशन, नंबर सीरीज, एरिथमेटिक में हो गया percentage, ratio and proportion, average, profit and loss, C I N S I, speed, time and distance, pipe and cistern, mixture and alligation, time and work, और भी एक दो है। ओके, और डाटा इंटरप्रिटेशन, ये आपको प्रीलिम्स में पूछा था, या कहाँ पूछा था, प्रीलिम्स में। ओके, तो आप लोग स्टार्ट कैसे करेंगे अपना प्रिपरेशन? तो सबसे पहले आप लोग देखेंगे सिंप्लीफिकेशन। ओके, तो सिंप्लीफिकेशन में देखिए, सिंपल अप्रोच अगर बात करूँ तो सिंप्लीफिकेशन तो आपको बनाना आते ही होगा। आप लोगों ने 1 से लेकर 10 तक मैथ पढ़ा है तो सिंप्लीफिकेशन आपको कैसे बनाया जाता है वो आप लोगों को पता होगा। बट बैंक एग्जाम में क्या होता है, उसमें इतना टाइम होता नहीं है। सिंप्लीफिकेशन का 10 क्वेश्चन आता है, प्रीलिम्स क्लर्क लेवल प्रीलिम्स में 10 क्वेश्चन आता है। ओके, और पीओ लेवल में 5 क्वेश्चन आता है, या नहीं भी आता है पीओ में। ओके, तो क्लर्क में 10 नंबर का क्वेश्चन आता है। अगर आप लोग जो सिंपल अप्रोच है उससे बनाने जाएंगे तो 10-15 मिनट तो यही खा जाएगा। ओके, तो बेसिक नॉलेज का मतलब इसमें क्या हो गया, शॉर्टकट। आपको सिंप्लीफिकेशन का शॉर्टकट सीखना होगा। कैसे? जैसे मैं बोलूँ कि क्वेश्चन पूछा है 40% ऑफ 20 क्या होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा 8। ओके, तो ऐसे आप लोगों को देख के ही पता चल जाना चाहिए कि इसका आंसर क्या होने वाला है। ये छोटे छोटे स्टेप्स के, जैसे 40% ऑफ 20 क्या हो जाएगा 8, वैसे ही 30% ऑफ 60 ये क्या होने वाला है, तो 18। तो ऐसे आप लोगों को जो इसका शॉर्टकट है वो आप लोगों को पता होना चाहिए। शॉर्टकट क्या, ये बेसिक है बहुत ज़्यादा। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए।
तो सिंप्लीफिकेशन और उसके बाद इसका पहले आप लोग वीडियो देख लेंगे कैसे किया जाता है, कहाँ से देखना है, कहाँ से करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। इसका प्रैक्टिस कहाँ से करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगा। ओके, नाउ उसके बाद जो है नेक्स्ट वो है नंबर सीरीज़। तो नंबर सीरीज़ से क्लर्क में पाँच क्वेश्चन आते हैं। नंबर सीरीज़ का पहले तो दो टाइप है, एक है मिसिंग और दूसरा है रॉन्ग। एक है मिसिंग नंबर सीरीज़ और एक है रॉन्ग नंबर सीरीज़। ओके, तो क्लर्क में मिसिंग ज़्यादातर आता है, रॉन्ग भी आ जाता है कोई भी कोई शिफ्ट में, और पीओ लेवल में तो ज़्यादातर रॉन्ग ही आता है, रॉन्ग नंबर सीरीज़ ही आता है। और पाँच पाँच क्वेश्चन आते हैं प्रीलिम्स में। ओके, तो इसमें कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपका सीरीज़ में कैसा क्वेश्चन होता है। मान लीजिए इसमें एक पैटर्न टाइप का होता है, जैसे कि एक पैटर्न दिया हुआ है thirty five, thirty six, thirty seven, उसके बाद ये मिसिंग हो गया, यहाँ पे एक डैश आएगा, उसके बाद आएगा थर्टी नाइन। तो आपको बताना होता है कि यहाँ पे क्या आएगा, क्या होगा। तो आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे प्लस वन हो रहा है, यहाँ पे भी प्लस वन हो रहा है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, प्लस वन ही होगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थर्टी एट। और यहाँ पे देख रहे हैं, इसको करके देखें तो यहाँ पे प्लस वन हुआ, तो ये आपका करेक्ट है। तो ऐसे नंबर सीरीज होता है मिसिंग नंबर का। तो इसके भी कुछ लिमिटेड है, लिमिटेड इसका कुछ पैटर्न है, वो अगर आप लोग सारे पैटर्न को अच्छी तरह से फॉलो कर लिए, देख लिए, समझ लिए, तो नंबर सीरीज़ का कोई भी क्वेश्चन आप लोग आराम से बना सकते हैं। ओके, तो इसको भी आपको पहले क्या करना है, आपको यूट्यूब से पहले वीडियो देखना है, कहाँ से देखना है वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, कहाँ से आपको इसका वीडियो देखना है। ओके, प्रैक्टिस कहाँ से करना है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, इसका प्रैक्टिस का कहाँ से मिलेगा। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है आपका arithmetic section. Okay, arithmetic section में आपका जो मोस्ट इम्पोर्टेंट चैप्टर्स है वो है percentage, ratio and proportion, average and profit loss. ये तो आपको करना ही करना है, इसका बेसिक पूरा अच्छे से जानना है, बहुत ज़्यादा अच्छे से। ओके, उसके साथ साथ आपको क्या आता है, S I, S I C I, speed, time and distance, pipe and cistern, mixture alligation, time work और कोई दो तीन है। तो ये चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, क्यों इंपॉर्टेंट है वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। ओके, ऐसे तो अरिथमेटिक से आपको क्लर्क में दस क्वेश्चन मिलेगा और दस या आठ से दस क्वेश्चन मिलता है अरिथमेटिक में क्लर्क लेवल में, और पीओ लेवल में आपको दस क्वेश्चन तो मिलता ही है इसमें अरिथमेटिक का। ओके, तो ये चारों क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका बाद जो आता है डाटा डाटा इंटरप्रिटेशन, जो कि प्रीलिम्स में एक या दो क्वेश्चन आता है। ओके, पाँच पाँच मार्क्स का आता है, मतलब कि एक डाटा इंटरप्रिटेशन होगा उसमें पाँच क्वेश्चन होगा। ओके, मतलब फाइव मार्क्स का आ सकता है, या दो डाटा इंटरप्रिटेशन होगा उसमें दस क्वेश्चन होंगे तो दस मार्क्स का होगा। ओके, तो डाटा इंटरप्रिटेशन में क्या होता है, ये जो डाटा इंटरप्रिटेशन है वो totally percentage, ratio and proportion, average और प्रॉफिट लॉस में बेस्ड होता है। ओके, अगर ये चार आपको अच्छे से पता है तो आप लोग डाटा इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं। तो डाटा इंटरप्रिटेशन के लिए आप लोग कहाँ से सीख सकते हैं बहुत अच्छा से, मैंने कहाँ से सीखा था? मैंने सीखा था एक सर है अंकुश लांबा। अंकुश लांबा सर इतने ज़्यादा बेसिक से सिखाते हैं कि अगर आप लोगों को कुछ पता भी नहीं है तो आप वहाँ से आराम से बेसिक से प्रो लेवल तक पहुँच सकते हैं। तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा आपको कि जो डाटा इंटरप्रिटेशन है स्टार्टिंग में अगर आप लोग बेसिक है तो आप लोग Ankush Lamba sir, Ankush Lamba banking chronicles नाम का एक यूट्यूब चैनल है सर का, या आप लोग डायरेक्ट मारेंगे data data interpretation by Ankush Lamba तो आपको मिल जाएगा प्रीलिम्स लेवल का। ओके, प्रीलिम्स लेवल का मारिएगा तो वहाँ पे आप लोग वहाँ जाके सीख सकते हैं। सर का एक प्लेलिस्ट है, उसमें at least eighty to ninety videos है। ओके, हर वीडियो में सर दो दो, एक या दो डाटा इंटरप्रिटेशन कराएँ तो वहाँ से आप लोग आराम से सीख सकते हैं। तो ये रहा बेसिक नॉलेज, आप लोग यहाँ से बेसिक नॉलेज ये सारे का ले सकते हैं। ओके, अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं बता दूंगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, सोर्स। ओके, सोर्स का बात करूं कि कहाँ से आप लोग प्रिपेयर कर सकते हैं, तो एकदम बेसिक से आपको जाना है। तो देखिए मैंने अपना बेसिक कहाँ से क्लियर किया था, मैंने अपना जो एरिथमेटिक का बेसिक था वो पहले मैं रेलवे का प्रिपरेशन करता था, रेलवे एसएससी का। तो वहाँ पे मैंने वाईफाई स्टडी से एक सर था, वाईफाई स्टडी का मैथ का सर था, नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, तो मैंने वहाँ से अपना बेसिक क्लियर किया था। तो मुझे उतना ज़रूरत पड़ा नहीं बेसिक क्लियर करने का। अगर आप लोगों को बेसिक क्लियर करना है एरिथमेटिक का तो आप करियर डिफाइनर कौशिक मोहंती सर का, वहाँ से आप लोग बेसिक क्लियर कर सकते हैं। आपको एक बार में एक ही वीडियो में आपको चार चार पाँच पाँच घंटा का वीडियो मिल जाएगा। ओके, जैसे कि टाइम एंड वर्क का मारे तो टाइम एंड वर्क का पूरा पाँच घंटा का वीडियो आ जाएगा, परसेंटेज का मारे तो तीन घंटा का वीडियो आ जाएगा। तो वहाँ से आप लोग जाके बेसिक क्लियर कर सकते हैं। तीन घंटा का वीडियो देके आपका पूरा बेसिक क्लियर हो जाएगा। ओके, और एक है आशीष अरोरा सर। आशीष अरोरा सर मतलब कि अगर आप लोग मैथ्स में उतने अच्छे नहीं हैं तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि डायरेक्ट आप जाके आशीष अरोरा सर का वीडियो देखिए, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा थोड़ा एडवांस तरह से पढ़ाते हैं। मैं रिकमेंड करूँगा कि पहले आप लोग जो बेसिक है वो करियर डिफाइनर से कर लीजिए, और उसके बाद जब आपको पकड़ बन जाए तो आप लोग आशीष अरोरा सर को पकड़िए, क्योंकि आशीष अरोरा सर काफ़ी अच्छे तरह से इसको समझाते हैं कि और कैसे इजीली कम स्टेप में आप लोग कर पाएँ। ओके, और अंकुश लांबा डीआई के लिए मैंने बताया है। तो ये यूट्यूब का सोर्स है। ओके, आप लोग को, आप लोगों को पेड का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, पेड कंटेंट लेने का कोई ज़रूरत नहीं है, यूट्यूब से काम हो जाता है। मैंने खुद यूट्यूब से ही पढ़ाई किया है और मेरे प्रीलिम्स भी क्लियर हुए हैं और मेंस के लिए भी मैं बैठा हूँ। ओके, तो आप लोग यूट्यूब से पढ़ सकते हैं। ना प्रैक्टिस का बात किया जाए कि अगर इतने सारे क्वेश्चंस आप लोग कर तो रहे, देख तो रहे, ओके ओके, ये प्रैक्टिस बताने से पहले मैं बताऊंगा, मैं बताना चाहता हूँ कि पहले आप लोग एटलीस्ट टू थ्री मंथ्स तो आप लोग सिर्फ वीडियो देखिए, सिर्फ देखिए, समझिए क्या कर रहा है, क्या हो रहा है। ओके, एरिथमेटिक में आप लोग क्वेश्चन करिए, साथ ही साथ अगर आपको समझ आ रहा है तो क्वेश्चन साथ में करिए, मतलब उतना ज़्यादा खुद से प्रैक्टिस करने का कोशिश मत करिएगा। ओके, नहीं तो डीमोटिवेट हो जाएंगे, क्वेश्चन नहीं बनेगा तो। ओके, नाउ प्रैक्टिस कहाँ से करें, तो प्रैक्टिस के लिए अगर आप लोग ये चार ऐप अगर आप डाउनलोड कर लेते हैं अपने मोबाइल में तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आपके लिए। जैसे कि अड्डा, अड्डा का जो ऐप होता है सब प्ले स्टोर में मिल जाएगा आपको। अड्डा का ऐप, ग्रेडअप जो कि अब बायजूस नाम से आता है, ओके, प्रैक्टिस मॉक और स्मार्ट कीड़ा, ये चार ऐप अगर आप लोग डाउनलोड कर लेते हैं तो आपको इसमें इतना सारा कंटेंट मिलेगा हर एक चैप्टर के लिए कि आप लोग करते करते थक जाएंगे पर वो कंटेंट ख़त्म नहीं होगा। ओके, तो ये चार ऐप आप लोग अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लीजिए। और अगर आप लोग को ऐप से नहीं करना है तो सिंपल गूगल में सर्च करिए, जो आपको अगर सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन चाहिए तो गूगल में सर्च करिए सिंप्लीफिकेशन फॉर प्रीलिम्स, तो आपको बहुत सारे पीडीएफ्स मिल जाएंगे, तो वहाँ से आप लोग पीडीएफ डाउनलोड करके सॉल्व कर सकते हैं। ओके, तो प्रैक्टिस के लिए बहुत सारा जगह है। अगर फिर भी नहीं होता आप कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं अपना टेलीग्राम में किसका चाहिए मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा, अब वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट है मेंस के लिए। तो काफ़ी सारे ये सोचते हैं कि अभी तो मैं प्रीलिम्स का स्टार्ट किया हूँ, बिगनर हूँ, तो मेंस में नहीं पढ़ूंगा, मेंस बाद में देखूँगा, अगर प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा तब जाके मेंस पढ़ूंगा। तो ये काफ़ी ज़्यादा गलत अप्रोच है। मेंस को भी आपको साथ ही साथ लेना, लेके चलना पड़ता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप लोग आज ही स्टार्ट किए तो आज ही मेंस लेके बैठ जाइए, नहीं। प्रीलिम्स का जब सारा चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा उसके नेक्स्ट दिन से ही आप लोग मेंस का स्टार्ट कर दीजिए। मेंस का अगर एरिथमेटिक का बात को देखिए, हाई लेवल एरिथमेटिक तो आपको करना ही पड़ेगा, मेंस तो आपको देना ही है। अगर आपको बैंक में जॉब, जॉब चाहिए तो मेंस लेवल का क्वेश्चन करना पड़ेगा, जो हार्ड हार्ड क्वेश्चन होते हैं वो आपको करना पड़ेगा। तो सबसे बेस्ट है मेंस लेवल अरिथमेटिक के लिए वो है क्वांटम कैट बाय सर्वेश सर, सर्वेश कुमार वर्मा का। तो इसको आप लोग कहाँ से प्रिपेयर कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। करियर डिफाइनर में कौशिक मोहंती सर का एक प्लेलिस्ट है क्वांटम कैट बाय सर्वेश सर, सर्वेश कुमार वर्मा। तो वहाँ से आप लोग एक एक चैप्टर वाइज आप लोग वहाँ से अरिथमेटिक को प्रिपेयर कर सकते हैं। ओके, बुक भी लेने का आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगा, वहाँ पे सर एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से पूरा टोटल क्वेश्चन कराए हैं, तो वहाँ से आप लोग प्रिपेयर कर सकते हैं। नेक्स्ट है मेंस लेवल डी आई। देखिए मेंस लेवल डी आई आपको एटलीस्ट एक वीडियो सिर्फ देखना है, आपको प्रैक्टिस भी उतना नहीं करना है। स्टार्टिंग में आपको बस रोज़ एक वीडियो देखिए कि कैसे किया जा रहा है, कैसे बन सकता है, क्योंकि मेंस लेवल डी आई का कोई वो नहीं है, क्या बोलते हैं, ख़त्म नहीं है, मतलब बहुत सारा है। मेंस लेवल डी आई बहुत सारा होता है, अलग अलग पैटर्न का होता है। तो आप लोग बस ट्राई करिए कि हर एक दिन एक वीडियो मेंस लेवल डी आई का देखें। ओके, अगर कर भी, अगर आप लोग लेके कर रहे हैं तो वो भी बहुत अच्छा बात है, साथ ही साथ कर रहे हैं तो वो भी बहुत अच्छा बात है। ओके, और डाटा सफिशिएंसी और क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चन, ये आपका एरिथमेटिक से ही कवर होता है। अगर आपका एरिथमेटिक अच्छा है, आप लोग एरिथमेटिक में बेस स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं तो आपका डाटा सफिशिएंसी और क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चन भी आपका बन जाएगा। तो ये कुछ था क्वांट को प्रिपेयर करने का। अगर आपको कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और साथ ही साथ शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.